निचमा बजिल्ला डिच्पलिलोस मृति इरान प्रसंगप अपनी फसल किसान ने लगबग 30,000 करोड रुपिया 30,000 करोड रुपीज का इनान के प्लाटफॉर्म पर व्यवसाय किया है इसका लाब सीधा किसान को पहुचा है आज त्यलंगाना में जब चुनाव चल रहा है एक सक्ति को इस मंच से स्विकार करना होगा एक तरह भारतिय जनता पार्टी की नेकृत की केंडर की सरकार त्यलंगाना में चहुमुखी विकास करना चाहती है लेकिन दूसरी ओर पार्टी इस विकास को अपनी राजनीती के लिए जनता तक पहुचाना नहीं चाहती पार्टी के नकार करता और नेताओं से निजावाबाद रूरल कॉंस्टिटुएंसी के नागरिकों को पूछना चाहिए कि तेलंगाना में बहतर स्वास्ति की सुविदा उपलब्द हो इसलिए नरेंद्र मोधी ने केंद्र से 1200 करोड का संक्षन का एम्स घोशित किया है क्या TRS पार्टी की सरकार ने उस एम्स की स्ठापना के लिए पूरा प्रशासने कारे किया है क्या जमीन आवंटित की है TRS से पूछना चाहिए कि इतना राजनेतिक अहंकार क्यों कि आज तेलंगाना में स्वास्ति की सुविधा इतनी खराब हो चुकी है कि अब सरकारी ऑस्पिडल में भी डॉक्तर हेलमेट पहन कर काम करता है